कन्हैया कुमार और Jignesh Mevani के कांग्रेस पार्टी में शामिल होने के बाद सवाल उठ रहे हैं कि इन युवा नेताओं की कांग्रेस पार्टी में भूमिका क्या होगी। सवाल ये भी उठ रहे हैं कि इन युवा नेताओं की विचारधारा तो कांग्रेस से अलग रही है, तो कांग्रेस में ये कैसे एडजस्ट करेंगे। इन्हीं सवालों का जवाब देने के लिए मेरे साथ Jignesh Mevani हैं, गुजरात के निर्दलीय विधायक और देश में अंबेडकरवादी आंदोलन का एक युवा चेहरा। जिग्नेश, पिछला विधानसभा चुनाव गुजरात का जो है वो कांग्रेस के सहयोग से आप जीते, लेकिन आप निर्दलीय रहे। आपने तय किया कि आप कांग्रेस में शामिल नहीं होंगे, कांग्रेस के सिंबल पे नहीं लड़ेंगे। फिर ये क्या हो गया कि चार साल होते होते जो है आपने तय किया कि आप कांग्रेस पार्टी में शामिल होंगे?
ये एक अहम सवाल है। पिछले छः सात सालों के दौरान इस मुल्क में अब तक जो हुआ, उससे एक बात की हम लोगों में क्लैरिटी आ गई है कि अब इस मुल्क को बचाना है, हमारे आइडिया ऑफ इंडिया, लोकतंत्र और संविधान को बचाना है, बाबा साहब अंबेडकर के सपनों को बचाना है, तो पहला काम यह करना पड़ेगा कि आरएसएस और भाजपा को सत्ता से बेदखल करो। आज महंगाई और बेरोजगारी उसके चरम पर है, फिर भी बात होती है मंदिर मस्जिद की, मॉब लिंचिंग होते हैं, रोहित वेमुला को सुसाइड के लिए मजबूर होना पड़ता है, मेरी मां गौरी लंकेश की हत्या कर दी जाती है, जस्टिस लोया का खून होता है। तो इन सारी परिस्थितियों को चलते हमको लगा कि एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म चाहिए जो सचमुच कॉन्स्टिट्यूशन में मानता हो, जिसकी विचारधारा और हमारे विचारधारा में कॉमन ग्राउंड है, जैसे कि सोशल जस्टिस, समाजवाद, सेक्युलरिज्म, और इसका एक हिस्ट्री रहा है इंडियन नेशनल कांग्रेस का स्वतंत्रता के आंदोलन को लीड करने का। तो आज इनके साथ नहीं रहेंगे तो किनके साथ रहेंगे?
तो चार साल में क्या फर्क आया है कि चार साल पहले आपने तय किया कि हम मैं निर्दलीय रहूंगा, चार साल बाद इश्यूज तो वही है, अब आपको लगता है कि कांग्रेस में आ जाना चाहिए।
और, और हाँ, तो बतौर तो बतौर इंडिपेंडेंट एमएलए हमको जो डिलीवर करना था हमारे मत क्षेत्र में, हम लोगों ने किए। गुंडों के कब्जों में से करीब करीब तीन हजार बीघा जमीन छुड़वा कर दलितों को दिलवाई, दूसरे समुदाय के भूमिहीनों को दिलवाई। गुजरात का सबसे बड़ा ऑक्सीजन प्लांट मेरे मत क्षेत्र में खड़ा किया, मनरेगा में स्कैम एक्सपोज किए, मनरेगा के तहत बारह हजार लोगों को एम्प्लॉयमेंट दिया। लेकिन इस बारह हजार के काम को मुझे बारह लाख तक पहुंचाना है तो बड़ा प्लेटफॉर्म चाहिए, वो प्लेटफॉर्म जिनके साथ मैं आइडियोलॉजिकली थोड़ा ट्यून हो सकता हूं, इसलिए यहां पर। और जैसा कि मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल बताया, टेक्निकली भी मैंने सदस्यता नहीं ली।
वो भी सवाल है, वो भी सवाल है कि क्योंकि खबर ये थी कि कन्हैया और आप साथ में कांग्रेस ज्वाइन करने वाले हैं, आप परिवार में आ गए लेकिन सदस्यता आपने नहीं ली टेक्निकल वजहों से, क्या वजह है?
हाँ, मैं एक्सप्लेन करता हूं कि क्योंकि कोई भी निर्दलीय विधायक पहले छह महीने के अंदर ही सदस्यता ले सकता है, बाद में नहीं। यदि मैं सदस्यता आज लेता हूं तो टेक्निकली मैं एमएलए के तौर पे कंटिन्यू नहीं कर पाऊंगा। तो मेरी अपने आप से बात हुई और मेरा आत्मा ये कहता है कि यार कोई पॉलिटिकल पार्टी की पोजीशन को लेकर इतना कभी डेस्परेट नहीं होने चाहिए कि अपने मत क्षेत्र के लोगों के साथ उनको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हमें हर्ट किया। और राहुल जी से भी मैंने बोला कि क्या मुझे इस्तीफा देना चाहिए? बोला कि नहीं नहीं, कोई जल्दी नहीं, तुम आराम से आओ, लेकिन मत क्षेत्र के लोगों की सेवा पहले करो। तो इसके चलते हम लोगों ने ये डिसीजन लिया है कि पार्टी में जुड़ने का जो फॉर्मल एप्लीकेशन है वो तो कभी भी कर लेंगे, लेकिन आने वाले दिनों में करेंगे, चुनाव के दिनों, चुनाव के वक्त करेंगे या चुनाव से कुछ महीने पहले कर सकते हैं।
लेकिन अभी लार्जर जो चीज़ है, जैसा कि मैंने कहा, वो यही है कि डेमोक्रेसी और कॉन्स्टिट्यूशन को बचाना है।
क्या भूमिका होगी आपकी कांग्रेस पार्टी में? कांग्रेस में आपको क्या रोल मिलने वाला है? गुजरात में रोल होगा, देश भर में रोल होगा?
कल एआईसीसी की, कल एआईसीसी की ऑफ़िस से मैं निकलकर जब बाहर जा रहा था तो मेरे जो साथी गुजरात से आए थे, दूसरे स्टेट्स राजस्थान एमपी वगैरह से जो मेरे जानने वाले फैंस वगैरह वो आए थे तो हमारी कार का ग्लास खोलकर थोड़ा हाई हेलो करने के लिए रुके थे, तब सबको यही बोला कि बतौर एक्टिविस्ट जो करते आए हैं अब तक, छुआछूत के खिलाफ बोलना एट्रोसिटीज के मामले में लड़ना, गरीबों वंचितों की आवाज़ बनना, वो तो करना ही करना है। साथ साथ अब इलेक्टोरली बीजेपी को कैसे डिफीट किया जाए, वो भी करना है।
सैद्धांतिक नहीं, मैं संगठन की भूमिका पूछ रहा हूँ कि संगठन, कांग्रेस संगठन में आपकी भूमिका क्या होगी, क्या वादा किया गया?
वो तो मैं जब ऑफिशियली पार्टी की मेंबरशिप लूँ, तब ये बात आती है ना। उसके पहले मैं पार्टी के सारे रैलीज में, धरनों में, डेमोन्स्ट्रेशंस में, प्रोटेस्ट में एक सिटीजन के तौर पे पार्टिसिपेट करूँगा, एक एक अलायंस पार्टनर के तौर पे हिस्सा लूँ।
कहा जा रहा था कि अगर आप शामिल हो जाते, हालाँकि टेक्निकल वजह थी तो हो ही नहीं पाए, शायद आपको नेता विपक्ष बनाया जा सकता था। क्या वादा किया था पार्टी ने? rahul agndhi ने क्या वादा किया था?
देखिए, व्यक्तिगत कोई डेजिग्नेशन को लेकर मैं, कन्हैया, हार्दिक, हम लोग कोई डेस्परेट नहीं है और पार्टी के सारे सीनियर लीडर्स गुजरात के, दिल्ली के, वो सब मिलकर कभी तय करेंगे हमको कोई डेजिग्नेशन देगा, देना होगा तब। मुद्दा यह है कि गुजरात में जमकर एक लड़ाई खड़ी हो। 2017 में मैंने, हार्दिक ने, सब लोगों ने मिलकर जो माहौल बनाया था वो माहौल दोबारा खड़ा करेंगे और जो 8-10 सीटों का फासला था, पूरी उम्मीद है जेन्युइनली अब वो नहीं रहेगा।
मैं खत्म करूँगा, दो सवाल उससे पहले पूछूँगा। आप कह रहे हैं कि जो 2017 में कमी रह गई उसको 22 में आप लोग पूरी करेंगे, लेकिन हम देख रहे हैं कि कांग्रेस, गुजरात कांग्रेस में प्रभारी का पद कई महीनों से खाली है। राजीव सातव जी का अकस्मात निधन हो गया, कांग्रेस पार्टी ने किसी कोई प्रभारी वहाँ पर नियुक्त नहीं किया, किसी को जिम्मेदारी नहीं दी। आपके अध्यक्ष और नेता विपक्ष दोनों ने इस्तीफे दिए हुए हैं, कई बार इस्तीफे दिए हुए हैं, तो ना आपके पास अध्यक्ष है, ना नेता विपक्ष है, ना प्रभारी है, कैसे लड़ेंगे ये लड़ाई?
जो जो पार्टी के सीनियर प्रवक्ता को पूछना है वो सवाल आप हमको पूछ रहे हैं, लेकिन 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 कोई बात नहीं, टेक्निकली नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं।
आप कांग्रेस में हैं तो आपसे पूछूँगा।
होपफुली आने वाली दिनों में वो नियुक्ति भी होगी और जिस प्रकार से भाजपा को पूरा मंत्रिमंडल बदलना पड़ा, वो क्लियर इंडिकेशन है कि नीचे से ग्राउंड जीरो से ग्रास रूट से ये रिपोर्ट गया है कमलम में कि 50-60 के करीब ही भाजपा की सीट आ रही है, कांग्रेस की गवर्नमेंट आ रही है और जो नियुक्ति है वो आने वाले कुछ दिनों में हो जाएगी।
बीजेपी ने सीएम बदल लिया जी, वही तो मैं कह रहा हूं ना कि बीजेपी ने पूरी सरकार बदल दी, मुख्यमंत्री बदल दिया, सारे मंत्री बदल दिए, आप एक अध्यक्ष नहीं, आप एक अध्यक्ष नहीं बदल पा रहे, आप लोग एक अध्यक्ष नहीं बदल पा रहे, एक प्रभारी का नियुक्त की नियुक्ति नहीं कर पा रहे, कैसे लड़ेगी कांग्रेस बीजेपी से ऐसे में?
गुजरात के हित में नहीं, एंटी इनकम्बेंसी को खत्म करने के लिए तो कर लेंगे आने वाले दिनों में। कौन सी बड़
लेकिन आपको लगता है देरी नहीं करनी चाहिए कांग्रेस पार्टी को, इतनी नुकसान हो सकता है?
वो तो मैं नहीं मानता हूँ ऐसा कोई। हो जाएगी आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। महत्वपूर्ण बात है कि बेरोजगारी, महंगाई, शिक्षा, चिकित्सा, इन असली मुद्दों पे हम जमकर लड़ेंगे और 8-10 सीटों का फासला जो 2017 में रह गया है वो 22 में नहीं रहेगा।
जिग्नेश, इस बार जो 22 का चुनाव होगा, एक नई पार्टी दिल्ली की आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल की बहुत मजबूती से गुजरात में ग्राउंड पर काम कर रही है, उनकी चुनौती को आप किस तरीके से देख रहे हैं? और अगर आम आदमी पार्टी मजबूती से लड़ी तो जाहिर सी बात है नुकसान कांग्रेस का होगा।
गुरु हमको थोड़ा मैदान में तो आने दीजिए, फिर जवाब देंगे।
ठीक है, आखिरी में आपके और कन्हैया के पार्टी कांग्रेस में शामिल होने पर बीजेपी ने तंज कसा, वो आप लोगों को एंटी नेशनल कहते हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग कहते हैं अपनी भाषा में। कल भी उन्होंने कहा कि ये विलय हो गया है टुकड़े टुकड़े गैंग का कांग्रेस में, क्या जवाब देंगे?
जो लोग हिटलर और नाथूराम गोडसे की पूजा करते आए हैं उनकी किसी भी कमेंट को रिस्पॉन्ड करना हम जरूरी नहीं मानते हैं। वो जवाब ये दे कि अदानी के एयरपोर्ट पे 3000 किलो 21,000 करोड़ का ड्रग्स किसके लिए आया, इसका जवाब दीजिए।
ये जो आप लोगों पे आरोप लगता है आप इसकी सफाई नहीं देंगे?
क्यों सफाई दे? वो कौन है? वही ना जो अंग्रेजों की चापलूसी किए, मुखबिर थे अंग्रेजों के, माफीनामे लिखे।
तो जिस आक्रामक अंदाज में पलटवार कर रहे हैं Jignesh Mevani, इसी वजह से कांग्रेस में इन लोगों को लाया भी गया है ताकि धारदार तरीके से बीजेपी और मोदी सरकार पर हमला किया जाए, उनके आरोपों का जवाब दिया जाए और बीजेपी और मोदी सरकार को घेरा जाए। यह है राहुल गांधी की योजना जिग्नेश और कन्हैया को कांग्रेस में शामिल करवाने के पीछे। क्या ये रणनीति कामयाब होगी, इसके लिए तो चुनाव का इंतजार करना होगा, लेकिन फिलहाल ये कहना गलत नहीं होगा कि कन्हैया और जिग्नेश के कांग्रेस पार्टी में शामिल होने से कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में एक जोश तो देखा ही जा रहा है। कैमरा पर्सन मोहित कासले के साथ जैनेन्द्र, ABP news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।